करते हैं हम मेरी डेली दिंचरिया के बारे में कि मैं सुबह कितने बज़े उठता था क्या करता था पूरे दिन में जिससे मेरी पढ़ाई इतनी अच्छी होती थी मैं सुबह साढ़े पाज उठा था मेरे से पदाई होती थी वह दिन में होती थी ति मैं एक रात में पढ़ने वाला रात्री चरप्राणी नहीं रहा हूं उसके बाद में एक चीज मेरी fix होती थी सुबह उठने के बाद में डेली exercise करनी इसका मदलब यह नहीं है कि आप दो गॉंटे जिम जा रहे हैं कुछ भी कर रहे हैं आप अगर 15 मिंट एक इंटेंस एक्सरसाइज करते हैं तो आपके बॉड़ी की सर्कुलेशन को बहुत तेज कर देती है अगर बॉड़ी का ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होगा तो हमारे मा रूट्स हों ड्राइफ रूट ले सकते हैं मिल्क ले सकते हैं उसके बाद में अगर आप चाय कोफी कुछ भी पिना चाहें तो वह पी सकते हैं आपको यह अच्छा साथ ब्रेक्फस्ट करना पड़ेगा उसके बाद में मेरा शेडियूल होता था कि मैं रोज सुबह साथ ब प्रोच बताना जाओंगा 50 to 10 ratio होता है यह इसमें क्या होता है कि आपको 50 मिनट पढ़ाई करनी होती है और 10 मिनट का आपको ब्रेक लेना होता है यह ब्रेक इसलिए क्योंकि scientifically proven fact है कि अगर आप पढ़ाई करते हैं तो लगातार एक गंठे से ज्यादा आपका दिमाग थोड जाएगा अगर आपको लगता है दस मिनट जादा ब्रेक है तो 55 is to 05 यह study होगा और यह आपका ब्रेक हो जाएगा यह प्रोच से अगर आप पढ़ाई करेंगे तो definitely एक आप तीन घंटे लगातार बढ़ रहे हैं तो शायद आप 180 मिनट बढ़ रहे हैं लेकिन इसमें आप 150 मिनट बढ़के भी जादा चीजें पिक कर सकते हैं आपके दिमाग का IQ जादा रहेगा आपका दिमाग जादा पिक करेगा चीजों को उसके बाद में मेरा क्या होता था कि जैसे 7 बजे से 10 बजे तक बढ़ता था मैं उसके बाद में 20-25 मिनट का थोड़ा बड़ा ब्रेक जिसमें मेरे को थोड़ा कुछ कोई चाय कॉफी पीनी हो या कुछ खाना हो या थोड़ा सा पैदल घूमना हो तो वो मैं इस ताइम पर करता था कि तीन घंटे के पढ़ाई के बाद में मुझे लगता था मेरा दिमाग थोड़ा ठक चुका है तो मैं 20-25 मिनट का एक ब्रेक ले लेता था उसके बाद में फिर वापस मेरा शुरुआत होती थी साधे-टस के आज पास और मैं साधे-बारा से एक बज़े तक पढ़ता था अकॉर्डिंग टू मतलब मेरे माइंड के हिसाब से इस ट्राइम पर मैं लंच करता था लंच में जनरली मैं ट्राइ करता था क ठाली थोड़ा वीचेबल्स लूं और थोड़ा सा लाइट लञट इतना है ही नीचि ही उसके बाद में मैं सो ही रहा हूं दो-3 गंड़े तक थोड़ा लैड लैट लैट लैज और फीचे है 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 और लंच करने के बाद में यह तो फिक्स था लंच के बाद में मैं 45 मिनित के लिए र्येस्ट करता ही करता था अशला कि लंच करने के इंस्टेंट्स हो गया थोड़ी धेर कुछ फेपर अगए उसके बाद में एक घंटे के लिए यही यही होता था कि मैं कॉफी पीता था और Library आता था फिर वही मेरा Library आनेक बाद 50 10 का schedule और 3 बजहे से लेके 5.30 का मैं 20-25 मिनित का break लेता था और ये शेड्यूल रहता था मेरा 8 से साधे 8 बजे तक है नि 5 से 5 गंटे तक पढ़ाई करता था शाम को मैं और इतनी बढ़ाई सुभे दिन में करता था ये करके उसके बाद मैं जाता था मेरा डिनर के लिए और आठ से साड़े आठ बजे के बीच में डिनर होता था मेरा जनली और डिनर के बाद में यूजली मैं पढ़ाई करने का नहीं हूं लेकिन एक घंडा थोड़ा जो दिन में पढ़ा है उसको थोड़ा रिवाइस कर लेता था या फिर जो भी कुछ नया लग रहा है जैसे करे आठ बाद में ट्राय करता था कि वह पढ़ लूँ या कुछ लिखने का ट्राय करता था और उसके बाद में रात को साड़े ग्यारा बजे मेरा फिक्स होता था कि मुझे सोना है टाय करता था कि इसमें फ्लक्टुएशन ना हो क्योंकि अगर आप सोएंगे नहीं तो सुबह उठ नहीं पाएंगे फाइव थर्टी पे तो इसमें प्लस माइनस 15 हो जाता था कि कई बार 15 मिनट पहले सो जाता था कई बार 15 मिनट बाद में सोता था तो यह मेरी डेली की रूटीन रहता था डेली की दिन चरिया रहती थी पढ़ाई कैसे करनी है कैसे कॉंटेंट यूज किये थे मैंने कौन-कौन से रिसोर्स का सारा लिया था वो सब नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊंगा तो आप मेडिटेशन कर सकते हैं या फिर कुछ भी अगर आप जिन जाते हैं तो मेरे इसाब से अगर ज्यादा से ज्यादा 30 मिनट से उपर की एक्सरसाइज ना करें तो सही रहेगा क्योंकि फिर आपको बोड़ी में पेन रहता है और उसके लावा एक हेल्दी डाइट क्योंकि अल्टिमेटली UPSC है वो माइंड का गेम है तो आपको अपने माइंड को अगर आप हेल्दी रखेंगे तो आपकी पढ़ाई भी बहुत अच्छी होगी और अगर आप बहुत ही खराब डाइट ले रहे हैं तो डेफिनेटली इसका असर आपकी पढ़ाई पर भी हैं और अगर आप यह तीनों चीजें रखते हैं कार्डियो मेडिटेशन और हैल्दी डाइट तो डेफिनेटली आपकी पढ़ाई बहुत ज्यादा बूस्ट हो जाएगी आप अपनी पढ़ाई में मतलब क्वालिटेटीव जो डिफरेंसे होते हैं वो देख सकते हैं यह मै आपको बहुत सारे फूड मिल जाएंगा उसमें से कुछ चूज कर लीजे अकोडिंग टू यॉर इंटरस्ट अकोडिंग टू जो भी आपको सही लगता है वो फूड आप कर सकते हैं बहुत ज्यादा कोस्टली भी नहीं होते तो यह सब